Hello friends, मैंने Flipkart से online trimmer order की थी और जो की आज मेरे पास आ गई है तो और मेरी trimmer का जो name है ये Star RKKWST99 Professional trimmer, coldless trimmer है ये तो आज हम इसकी unboxing करके देखेंगे कि हमारी trimmer जो है कैसी है तो friends, आईए हम इसकी unboxing करते हैं तो देखते हैं कि कैसी है हमारी आईए friends, हम इसकी unboxing करते हैं और देखते हैं कि हमारी जो trimmer है वो कैसी है तो ये जो है हमारी trimmer निकली है इस पर कुछ अलग नाम लिखा है, मैक्स टोप नाम से लिखा हुआ है Professional Hair Clipper Adjustable Blade Clipper लिखा हुआ है इसके उपर नेम तो friends, इसके अंदर देख लेते हैं क्वाल्टी क्या क्या है इसके अंदर जो है जो blades है हमारे carbon steel cutter blade है cutting sharp and durable है, safety material and do not hurt the skin, skin को hurt नहीं करता 1200MA battery है, इसकी जो universal voltage है तो ये हमारी trimmer है इस परकार की trimmer है, तो friends हम इसको open करके देखते हैं कैसी है हमारी trimmer friends ये रही हमारी trimmer, ये हमारी trimmer है देखिए, ये trimmer जो है metallic है, इस तरीके की दिख रही है हमें metallic trimmer है, और साथ में हमारे पास जो है ये cell मिला है और ये जो है charging kit है, हमारे जो cell है, इसको charge करने के लिए ये kit दी गई है, इस परकार से लगा के हम जो है, ये data cable है mobile adapter से हम इसको charge कर सकते हैं, तो ये हमारी है साथ में इसके मिलता है, oil मिला है, oiling करने के लिए इसके अंदर हमारे पास जो length setting थी, length setting हमारे को दी नहीं गई length setting लिखा हुआ, इसके उपर लिखा हुआ है, ये देखिए, साथ में कॉम्ब है कॉम्ब नहीं दिये गई हैं इसके अंदर, तो एक चीज की कमी है और ये रहे कॉम्ब, ये इसके नीचे रखे हुए थे कॉम्ब, तो ये इसके कॉम्ब है, इसके अंदर, चार length setting है इसकी जो length setting दी गई है, four length setting दी गई है, एक ये देखिए, दो, इसके उपर मैं दिखा भी देता हूँ कितनी-कितनी length setting के लिए है, अगर देखिए, एक mm setting करनी हो, hair की, और हमारे पास ये हैं, और भी हैं, ये हैं हमारे पास 3 mm की setting करने के लिए इसी परकार से ये हमारे पास है 4 mm के लिए और ये वड़े हैं हमारे 2 mm की setting के लिए ये जो दिये गए हैं हमारे पास ये brush है इसके जो ये blades हैं इनको साफ करने के लिए दी गए है trimmer जो है काफी अच्छी है मैं यहाँ पर बता दूँ आपको जो इसका price था price जब मैंने इसको buy किया था तो उस time इसका price 259 रूपीज था और plus में मेरे को 40 रूपीज जो है delivery charges लगे थे लेकिन जैसे ही मैंने buy किया इसको buy करने के बाद इसका जो price था 680 के करीब चला गया तो मैंने इस time buy किया था total यह मेरी trimmer 300 के अंदर 299 के अंदर पड़ी है और यह काफी heavy भी है और जो quality है मुझे quality भी काफी अच्छी लग रही है तो इसको use करके देखेंगे हम कि कैसी रहेगी तो friends हम इसके अंदर cell डाल के देखके चला के देखते हैं आप डालेंगे चेक करना पड़ेगा आपको कि cell जो है सही डला है या नहीं तो आपको इस तरीके से बंद कर लीजिए अब चला के देखेंगे यह हमारा बटन है और यह वाला जो बटन है हमारा यह हो गई हमारी और यहां से हम थोड़े से हेर कट करकें हर तो फ्रेंग्स फोड़े से जो हेरे कट्ण करके देखेंगे यह हमने Trimmer को on कर लिए है कर देखिए फ्रेंग्स यह जो है काफी ऐख्या से वर्क कर रही है बहुत ही clean ट्रिम कर रही है हेर को देखिए बिलकूल clean दे पर किर भ खिर जिस तरीके से सेविंग करते हैं उस तरीके से आपके पास हेर को कर दिया है इसने ट्रीमर ने तो ट्रीमर जो है काफी अच्छी है तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें वीडियो को शेयर करें और मेरे योट्यूब चैनल को सब्सक्र जुरूर करें और थैंक यू फोर वाचिंग माई वीडियो